नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ प्रद्युम्न शर्मा। एक नजर डालते हैं यूपी फटाफट खबरों पर। सरकारी जमीन पर धड़ल्ले से भूमाफिया कब्जा कर रहे हैं। इकोटेक एक कोतवाली थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाली हल्द्वानी गांव में बने एक प्राइमरी पाठशाला में नन्हे मुन्ने बच्चे आकर अपने भविष्य का निर्माण करने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन भूमाफिया उनके स्कूल पर अपनी नजर बनाए हुए हैं। बाहूपुर में न्यू बाहूपुर जंक्शन पर ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रंट कॉरिडोर के सेक्शन का देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उद्घाटन किया गया है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तैयार कॉरिडोर को देश के व्यापारियों, किसानों और औद्योगिक प्रतिष्ठानों को समर्पित किया है। आज न्यू बाहूपुर स्टेशन से प्रथम मालवाहक रेलगाड़ी का रवाना किया गया है। कानपुर के न्यू बाहूपुर से लेकर न्यू खुर्जा जंक्शन तक कॉरिडोर फर्स्ट सेक्शन का शुभारंभ किया गया। कानपुर डाक विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई है। यहां प्रधान डाकघर ने अंतर्राष्ट्रीय डॉन छोटा राजन और यूपी के कुख्यात अपराधी मुन्ना बजरंगी का डाक टिकट जारी कर दिया। ये टिकट माई स्टैम्प्स योजना के तहत छापे गए। लापरवाही इस बात की भी सामने आई है कि दोनों के नाम से जारी इन डाक टिकटों से पहले उनके बारे में कोई जानकारी नहीं जुटाई गई थी और ना ही फोटो मैच किया गया। कासगंज में पुलिस ने युवक की हत्या का खुलासा किया। पुलिस ने मृतक की पत्नी सहित तीन लोगों को गिरफ्तार किया है। अवैध संबंध के चलते प्रेमी ने अपने साथी के साथ इस घटना को अंजाम दिया था। और वहीं कौशाम्बी में फार्म हाउस में काम करने वाले एक युवक ने मामूली विवाद के चलते साथी की धारदार हथियार से हत्या कर दी है। हत्या के बाद आरोपी मौके से फरार हो गया। वहीं दिन दहाड़े अधेड़ की हत्या से हड़कंप मच गया। सूचना मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। फिलहाल यूपी फटाफट में सिर्फ इतना ही। बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।